हेलो फ्रेंड्स, आजकल मार्केट में एक नया scam चल रहा है। मेरा एक दोस्त ऑनलाइन गिफ्ट गिफ्ट का काम करता है तो वो नॉर्मली फेसबुक, इंस्टाग्राम इन सब पे ऑनलाइन प्लेटफॉर्म जो भी है उन पे पोस्ट डालता रहता है नंबर्स के साथ फॉर गिफ्ट ऑर्डर करने के लिए। तो उसको एक कस्टमर ने कांटेक्ट किया। आ, मैं शेयर करता हूँ आपके साथ उसका चैट कैसा था। उसने ऐसा कुछ नेम लिख रखा था। उसने कोई ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पे नंबर देखा होगा, फिर कैटलॉग देख के उसने ये वाला आइटम कुछ ऐड किया जो कि पाँच सौ उन्नीस रुपये का था। फिर उसका चैट नॉर्मल चैट जैसा था एंड उसने प्राइस वगैरह पूछा, ऑफ़ करने के लिए पूछा, कैश ऑन डिलीवरी है कि नहीं वो पूछा, एंड कब तक डिलीवर हो जाएगा, पेमेंट मेथड तक आया, पेमेंट मेथड कैसे हो सकता है। तो फ्रेंड नॉर्मली यूपीआई शेयर करता है, बट उसने बोला कि यूपीआई नहीं जीपे है क्या। तो उसने वो नंबर लिया जीपे का, तो दोस्त ने नंबर शेयर किया, फिर उसने ट्रांजैक्शन किया। तो ट्रांजैक्शन में ये उसने 519 की जगह 5519 सेंड किया। तो आप जैसा कि ये स्क्रीनशॉट देख सकते हो, ये एकदम नॉर्मल स्क्रीनशॉट है। इसमें ऐसा लगेगा कि आपको कि ये पाँच हज़ार पाँच सौ उन्नीस आपके अकाउंट में ट्रांसफ़र हो गए हैं। उसके बाद उसके मैसेज देखो कि sorry by mistake extra amount भेज दिया है, आप प्लीज़ सेंड इट बैक, वापस कर दीजिए पैसा ऐसा। बट अगर आप जी पे खोल के देखेंगे तो मैं आपको जी पे का स्क्रीनशॉट दिखाता हूँ। ये जी पे का स्क्रीनशॉट है, इसमें इसका नाम सोनिया जैन करके आ रहा है। तो इस नाम पे बिल्कुल नहीं जाना है, क्योंकि ये गूगल पे आप जो भी नाम अपने अकाउंट का दोगे वो नाम यहाँ पे दिखता है। तो यहाँ पे आप इस स्क्रीनशॉट में देखोगे तो आपको ये एग्जैक्ट टाइमिंग पेड और फाइव थाउजेंड फाइव नाइनटीन ये एकदम एग्जैक्ट ऐसा दिखेगा जैसे कि आपको पेमेंट हो चुका है। बट अगर आप अपना अकाउंट बेल अकाउंट चेक करेंगे तो आपको पता लगेगा कि ये मैं पैसे आपके अकाउंट में आए ही नहीं है, बिकॉज़ ये टाइप किया हुआ मैसेज है जो उसने टाइप करके भेजा है। इन दैट मोमेंट सिचुएशन ऐसा रहता है कि आपको पता नहीं लगता है, आपको ध्यान नहीं रहता है और छोटा अमाउंट है इसलिए आप सोचते हो कि हाँ शायद गलत तरीके से भेज दिया होगा और आप तुरंत उसको पाँच हज़ार रुपये ट्रांसफ़र कर देते हो, जो कि एक फ्रॉड है एंड आपके पैसे चले जाएंगे, आपको कुछ भी नहीं मिलेगा। जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हो कि ज्वाइंड अगस्त 2023, तो एक ये भी डाउट वाला सीन हो सकता है कि उसने अभी ज्वाइन किया करके। एंड नॉर्मली अगर आप इस ट्रांजेक्शन पे क्लिक करते हो गूगल पे पे तो वो कुछ ट्रांजेक्शन आईडी डिटेल्स वगैरह दिखाता है, बट इस पे क्लिक करोगे तो कुछ नहीं दिखेगा बिकॉज़ ये एक मैसेज है, अमाउंट कुछ भी ट्रांसफ़र नहीं हुआ है आपके अकाउंट में। इन scam के बारे में ध्यान रखिए। एंड नॉर्मली ये लोग जब चैट करते हैं तो ये आर्मी पर्सनस का भी इमेज यूज़ करके रखते हैं ताकि एक बिलीव क्रिएट हो हो सके सामने वाले को। और ये लोग ऐसा चैट करते हैं कि एकदम जेन्युइन लगता है लोगों को कि हाँ रियली में ऐसा ही हुआ होगा करके। लोगों को जेन्युइन कस्टमर लगे ताकि ये इसमें तो इसने इमेज भी नहीं लगा रखी थी। नॉर्मली आर्मी लोगों का इमेज रख के रखते हैं। Thank you for watching this video. अगर आपको अच्छा लगा हो तो शेयर विथ योर फ्रेंड्स ताकि वो भी इस स्कैम से बच सकें। एंड और भी जो भी स्कैम है वो हमें कमेंट में बताइए ताकि हम और इस पर वीडियो बस बना सकें। And if you like this video please share with your friends and subscribe for more such content.